आज हम बात करेंगे दस मीटर एयर पिस्टिल स्पर्धा में तोक्यो उलम्पिक में पदक के बड़े दावेदार सौरभ चौधरी की मन में कुछ कर गुजरने का जजबा दृढ आत्म विश्वास और लक्ष पर सटीक निशाना साध कर देश के लिए कई कीरतिमान रचने वाले निशानेबाज सौरभ चौधरी तोक्यो उलम्पिक में पदक के बड़े दावेदार हैं बचपन से ही सौरभ को निशाना लगाने का शौक था और बहुत कम उम्र में ही उन्होंने अपने शौक को प्रोफेशन बनाने का मन बना लिया सौरभ की माँ ब्रजेश्ट देवी बताती हैं कि वो बचपन से ही सौटिंग को लेकर बेहद फोकस्ट थे सौरभ का अंतराश्ट्री करियर 2016 में ISSF Junior World Cup से शुरू हुआ उसी साल तेहरान में एशियन चैंपिनशिप में उन्होंने सिल्वर मेडल अपने नाम किया 2018 के एशियाई खेलो में सौरभ स्वन पदक जीतने में काम्याब रहे ऐसा करने वाले वो भारत के सबसे युवा निशाने बाज भी बने उसी साल एशियन एयरगन चैंपिनशिप में 10 मीटर एयर पिस्टल, टीम इवेंट और मिक्स्ट इवेंट में कुल मिलाकर 3 स्वन पदक जीतने के बाद सौरभ यूथ उलम्पिक गेम्स में भी स्वनिम सफलता हासिल करने में काम्याब रहे 2019 सौरभ के लिए बेहद खास रहा इस साल उन्होंने विश्योकप के विक्तिगत स्परधाओं में दो स्वन सहित मिक्स्ट इवेंट में चारो आई एस एस एफ विश्योकप अपने नाम किया इसी करिश्माई प्रदर्शन के बाद उन्होंने तोक्यों का टिकट भी हासिल कर लिया तमाम उपलब्धियों के बीच सौरभ की निगाहें उलम्पिक स्वन पदक पटिकी हैं और वहाँ वो अपना सर्वश्रिष्ट देना चाहते हैं भारतिय निशानिबाज अपूरवी चंदेला को लगता है कि सौरभ तोक्यों में बड़ा करिश्मा कर सकते हैं 60 से जादा स्वन पदक जीतने वाले सौरभ तोक्यों उलम्पिक में स्वन पदक पर सटीक निशाना साध कर तिरंगे का मान बढ़ाने के लिए पूरी तरह तैयार हैं